ईवी टू व्हीलर मार्केट बहुत ही तेजी से बढ़ रहा है। रिसेंट की बात करूँ तो मार्च 23 में 85,683 यूनिट ईवी टू व्हीलर की सेल्स हुई है, जो कि लास्ट मंथ से 20,000 यूनिट ज़्यादा है। Ola electric यहाँ पे टॉप पोजीशन पे है, जहाँ पे Ola electric डिलीवर करता है मार्च में 21,220 यूनिट्स। कुछ ही टाइम पहले की बात है कि लगता था कि भैया ओला बस चंद दिनों का मेहमान है, लेकिन ओला की स्ट्रॉन्ग स्ट्रैटेजी और प्रोडक्ट की क्वालिटी की वजह से कुछ ही टाइम में इसने पूरे मार्केट में धमाल मचा दिया और जितनी भी चाइनीज़ ईवी थी, चाइनीज़ इंपोर्टेड ईवी थी, सबको धीरे धीरे करके ये खत्म कर रहा है। ओला की ऐसी क्या स्ट्रेटेजी थी कि सारे ब्रांड्स खत्म हो रहे हैं, लेकिन ओला यहाँ पे ग्रो होता जा रहा है। और गाइस ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ऐसा डाटा बोल रहा है। Ola electric की आप किसी भी मंथ की सेल उठा के देखो, ये ग्रोथ में ही रहती है। इनकी मंथ ऑन मंथ ग्रोथ अच्छी है, इनकी ईयर ऑन ईयर ग्रोथ अच्छी है, जहाँ पे दूसरे प्लेयर्स ईवी मार्केट में लुढ़कते जा रहे हैं। तो बात है 2020 की। अभी तक क्या था कि भैया बहुत सारे ईवी प्लेयर्स थे मार्केट में, लेकिन ऐसे प्लेयर थे कि जिनको हम में से कोई नहीं जानता था। पर्सनली मैंने भी बहुत EV Scooters को रिव्यू किया है, बट उनसे मुझे उम्मीद भी नहीं थी। मुझे ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता था कि ये कभी भी पेट्रोल scooter या पेट्रोल मोटरसाइकिल का मार्केट शेयर ले सकती हैं, क्योंकि ना तो इनमें परफॉर्मेंस होती थी, ना ही इनके लुक्स अच्छे होते थे, ना ही इनकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी होती थी। परफॉर्मेंस तो इतनी घटिया कि अगर आप दो लोग बैठ जाओ तो एक छोटी से छोटी घाटी भी नहीं चढ़ पाती थी। फिर एंट्री होती है ओला की, जो कि एक टैक्सी रेंटल कंपनी है, और इन्होंने पूरा गेम बदल दिया। इन्होंने पहला प्रोडक्ट लॉन्च किया ola s1, जो कि काफ़ी अच्छा रहा, और इनकी एंट्री भी ऐसी छोटी मोटी नहीं थी। ये एंटर करते हैं मार्केट में वर्ल्ड लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरिंग प्लांट के साथ, जो कि 500 एकड़ में फैला हुआ है, और इनकी ईयरली कैपेसिटी है 20 लाख स्कूटर की। मतलब अपने प्लांट में ये एक साल के अंदर 20 लाख scooter को मैन्युफैक्चर कर सकते हैं। और फाइनली ये जो scooter था ना, ये कंप्लीटली मेड इन इंडिया था। इसके पहले जो भी scooter या ब्रांड दावा करते थे कि मेड इन इंडिया है, वो एक्चुअल में होता नहीं था। वो चाइनीज इंपोर्टेड scooter होता था, उसको खाली इंडिया में असेंबल करा जाता था। लेकिन ओला का जो यहाँ पे scooter था या ओला का जो प्लांट था, वो कंप्लीटली मेड इन इंडिया था, और इनका जो प्लांट था ना, फुली ऑटोमेटेड और काफ़ी एडवांस था। ऐसे प्लांट और ऐसी फैसिलिटीज हमने कभी भी नहीं देखी है। प्लांट या फैक्ट्री तो थी शानदार, प्रोडक्ट भी गेम चेंजर था। Ola S1 best look आपको देता था, बेस्ट परफॉर्मेंस देता था, और इसी के साथ बेस्ट बिल्ड क्वालिटी भी देता था। लुक्स तो ऐसे कि भैया अभी तक आप ऐसे स्कूटर्स मार्केट में ईवी में क्या आपने पेट्रोल में भी नहीं देखे होंगे। और यही रीज़न है कि ola s1 की booking with in a month 5 lakh unit को क्रॉस कर जाती है, प्री बुकिंग 5 लाख यूनिट को क्रॉस कर जाती है। लेकिन इसके बाद भी जर्नी आसान नहीं थी। कुछ ही टाइम बाद पता ये चलता है कि ola scooter की डिलीवरी डिले हो चुकी है। लोगों ने अपनी बुकिंग को भी कैंसिल कराना स्टार्ट कर दिया क्योंकि उनको डिलीवरी नहीं मिल रही थी। और कहीं ना कहीं क्वेश्चन उठने लग गया कि भैया ओला सच में क्या अपने स्कूटर्स को डिलीवर कर पाएगा, जिन्होंने बुकिंग कराई है क्या उनको scooter दे पाएगा। और इसी के साथ जो ओला के टॉप लेवल की मैनेजमेंट टीम थी, उसमें से भी कुछ मेंबर्स ने रिजाइन करना स्टार्ट कर दिया था। इनिशियल डेज में ना बहुत सारी scooter में प्रॉब्लम भी आई थी। कहीं पे ola scooter में फायर लगता था, कहीं पे ola scooter के फ्रंट सस्पेंशन में प्रॉब्लम होती थी और वो टूट जाते थे। इनफैक्ट एक टाइम तो ऐसा आ गया था कि सभी ने मान लिया था कि भैया बस अब ओला का द एंड है। ओला जिस हिसाब से प्रॉमिस किया था उस हिसाब से वो कस्टमर की डिमांड को फुलफिल नहीं कर पा रहा है। लेकिन अभी भी ना बहुत सारे इंडियन का ओला पे भरोसा था और होप थी कि भैया ओला एक टाइम पे जरूर अच्छा करेगा और वो बुकिंग कराना बंद नहीं किए थे। मतलब आज भी ओला के पास कंटिन्यूसली बुकिंग आ रही थी। फिर फाइनली ओला जाके सक्सेसफुल होता है और आज मार्केट में आप देखो तो ओला के एक नहीं दो नहीं बल्कि तीन मॉडल्स आ चुके हैं, Ola S one, Ola S one pro और अभी इनका नया मॉडल जो कि है ola S one air. और इसी के साथ हर एक मॉडल में आपको अलग-अलग बैटरी पैक्स के भी ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो ये वाइड वेरिएंट के थ्रू ना ओला एक मास मार्केट को भी कैप्चर कर पा रहे हैं। मतलब बजट में EV scooter चाहिए वो भी अभी ओला ले सकता है ola s1 air के थ्रू, और जिनको बिल्कुल high end high performance electric scooter चाहिए तो वो भी S1 Pro ले सकते हैं। अब यार इस पूरी जर्नी में ना ओला ने पूरी मार्केट को ही इवॉल्व कर दिया और इसी के साथ आज देखो तो आप ola scooter में ही नहीं बल्कि ईवी कार्स में भी काम कर रहा है। इनके हाइपर चार्जर नेटवर्क भी काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से फैल रहे हैं। तो यहाँ पे ओला की सक्सेस का रूट क्या है, बेसिक रूट क्या है, वो देखते हैं। तो पहला रूट है इनका इनिशियल हाइप। अगर आप इनिशियल टाइम पे देखो तो ola scooter की हाइप बहुत ही तगड़ी थी, मतलब हर किसी को ola scooter खरीदना था इनिशियल डेज में। तो ओला ने यहाँ पे काफ़ी अच्छे तरीके से इस हाइप क्रिएट किया और इसी के साथ भाविश अग्रवाल ने पर्सनली जब आके स्पीच दी है या सोशल मीडिया में एक हाइप क्रिएट करी है तो उसका एक अलग ही इम्पैक्ट पड़ा है। तो ओला के सक्सेस के पीछे मुझे लगता है कि ओला का इनिशियल हाइप एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। इनको एक इनिशियल बूस्ट मिला, उसी टाइम इनको बहुत सारी बुकिंग आई जिससे लोगों का ट्रस्ट और बना। सेकंड रूट है इनकी रिवॉल्यूशनरी फैक्ट्री। अब यार यहाँ पे जो ओला की फ्यूचर फैक्ट्री है ना, जो हमने वीडियोस में देखा है या जो भाविश अग्रवाल ने एक्सप्लेन किया है, वैसी फैक्ट्रीज हमने देखी नहीं थी। ये फुली ऑटोमेटेड है, इसमें जो ola scooter बनती है वो हंड्रेड परसेंट मेड इन इंडिया है। कहीं ना कहीं इंडियन इससे रिलेट कर पाए और उनको एक ट्रस्ट हुआ कि भैया हाँ ये अभी फाइनली एक complete made in India scooter आ चुकी है मार्केट में। और इसी के साथ भैया ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट टू व्हीलर प्लांट था, जिसकी वजह से ये देख के ये लगता है कि भैया भाविश अग्रवाल का जो कॉन्फिडेंस था वो बहुत तगड़ा था। उनको हंड्रेड परसेंट श्योर था कि भैया उनका जो प्रोडक्ट है वो मार्केट में अच्छा करने वाला है, इसीलिए उन्होंने एक इतने बड़े मास स्केल से मार्केट में एंट्री करी थी। तो मुझे लगता है कि ये जो भाविश अग्रवाल का बोल्ड डिसीजन है और इतनी बड़ी फैक्ट्री बनाने का जो डिसीजन था उसकी वजह से मुझे लगता है कि ओला सक्सेसफुल हुई है। थर्ड रूट है ओला की सक्सेस का, ओला की परफॉर्मेंस। अब यार ओला से पहले ना जो भी ईवी थी मार्केट में वो परफॉर्मेंस में तो भैया बहुत ही बेकार हुआ करती थी, लेकिन ओला ने बिल्कुल गेम पलट दिया यार। उनकी आप एक्सेलरेशन देखो बहुत ही शानदार, टॉर्क देखो 50 न्यूटन मीटर के आसपास का टॉर्क बहुत ही शानदार, जीरो टू हंड्रेड चला लो, जीरो टू वन ट्वेंटी चला लो, बहुत ही शानदार भगती है, जीरो टू सिक्सटी भगा लो। तो परफॉर्मेंस में जो भी बंदा ओला की टेस्ट राइड ले रहा था ना वो बिल्कुल इंप्रेस हो रहा था। और ola s1 Pro को अगर आप हाइपर मोड में चलाते हो ना तो अच्छी अच्छी स्पोर्ट्स बाइक भी इससे पीछे हो जाती है।
तो मुझे लगता है कि ओला के सक्सेस के पीछे ना ola scooter की परफॉर्मेंस का बहुत बड़ा रोल है कि भैया ईवी से लोग एक्सपेक्ट नहीं करते, लेकिन वहीं पे अगर ईवी में अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाए ना तो वो एक चार चांद लगा देती है। और यही रीज़न है कि मैंने भी ola s1 को पिक किया। जब मुझे चलाना होता है ईवी तो मुझे अभी तक लगता था कि भैया परफॉर्म तो अच्छा करेगी नहीं, लेकिन ओला ने बिल्कुल मैं जब मेरा जो माइंड सेट है उसको चेंज कर दिया और आज मैं ओला चलाता हूँ स्पोर्ट्स मोड में। जब भी मुझे कभी एक स्पीड को फील करना हुआ, मतलब अच्छी परफॉर्मेंस चाहिए होती है बेसिकली, तब। फोर्थ रूट कॉज है फीचर्स। ओला में जो भी फीचर्स मिलता है ना वो भी आपने कभी नहीं देखे होंगे। ओला में आपको बड़ा सा टच स्क्रीन मिलता है। अब ये टच स्क्रीन आप सोचो, मतलब इसमें एक बड़ा सा फ़ोन लगा दिया गया है, स्मार्टफोन लगा दिया गया है, जो कि हमने आज तक कभी भी ईवी में नहीं देखा था, scooter में एटलीस्ट नहीं देखा था। कार्स में तो टच स्क्रीन आते हैं बट हमने कभी इसमें नहीं देखा था। इसी के साथ बहुत सारे फीचर्स हैं, पार्टी मोड है, स्पीकर दिए गए हैं और अभी तो मूव ओ एस थ्री आ चुका है जिसमें भाई बहुत सारे फीचर्स दिए गए हैं। तो ऐसे फीचर्स किसी भी स्कूटर्स में नहीं मिलते थे। तो यहाँ पे जो टेकी बंदे हैं या जिनको ऐसे scooter चाहिए जो कि परफॉर्मेंस के साथ साथ अच्छे फीचर्स भी ऑफर करे, वो भी इससे इंप्रेस हो रहे थे और कहीं ना कहीं वो थोड़े बहुत दूसरी चीज़ों में कॉम्प्रोमाइज़ करने को भी तैयार थे क्योंकि इसमें अच्छे फीचर्स मिलते थे। इसी के साथ ओला ने कस्टमर फीडबैक्स में भी काम किया, मतलब जो भी ओला को फीडबैक मिला कस्टमर के थ्रू, वहाँ पे ओला ने उस पर काम किया और उस प्रॉब्लम को सॉल्व करी। अब ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ, कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपको बताता हूँ। अभी रिसेंट में ही ओला ने फ्रंट सस्पेंशन आर्म को फ्री में चेंज कर रहे हैं और ये भी एक कस्टमर फीडबैक के थ्रू हुआ, क्योंकि स्टार्टिंग के डेज में बहुत सारी ओला EV scooter का जो फ्रंट सस्पेंशन आर्म था वो ब्रेक हो जाता था। तो फाइनली ओला ने डिसाइड किया और इतने मास में डिसाइड किया कि भैया सबका फ्री में चेंज हो जाएगा। इसी के साथ बहुत सारे कस्टमर्स को प्रॉब्लम आती थी सर्विस कराने में या ola scooter को एक्सपीरियंस करने में, क्योंकि सीधा इसकी ऑनलाइन बुकिंग होती थी और आपको ऑनलाइन ही खरीदना पड़ता था। तो फाइनली यहाँ पे ओला ने एक्सपीरियंस सेंटर लॉन्च कर दिया है। और आज की डेट की बात करूँ, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो अक्रॉस इंडिया इनके 400 प्लस एक्सपीरियंस सेंटर हैं और इनका प्लान है कि अगस्त 2023 तक इनके एक्सपीरियंस सेंटर 1000 नंबर को भी क्रॉस कर जाएंगे। और इसी के साथ ओला के सक्सेस का एक और रीज़न है कि इनके पास अभी पोर्टफोलियो जो है काफ़ी वाइड है, जिसकी वजह से हर एक कस्टमर को ये यहाँ पे एक्वायर कर पाते हैं। फॉर एग्जांपल जिनका बजट नहीं होता बहुत ज़्यादा तो s1 air ले सकते हैं और बहुत ज़्यादा बजट वाला S1 Pro ले सकता है। तो कुल मिला के पूरी वाइड ऑडियंस को ये कैप्चर कर पा रहे हैं, जिससे इनके पास मैक्सिमम कस्टमर्स आ पा रहे हैं। ऐसे ओला ने जितनी भी चाइनीज़ ईवी थी उन सभी को मार्केट से ख़त्म किया और टॉप पे आ चुकी है। आप बताओ, आपका कोई क्वेश्चन हो ओला से रिलेटेड या कोई ओपिनियन हो ओला से रिलेटेड, कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो।